हलो सुडेंट्स कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूं सब लोग बहुत अच्छे हैं तो स्टुडेंट्स आज आपको मैं बता देता हूं हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग इसट आपको नाम है सब्सक्राइब क्या है क्यों पढ़नी है ठीक है आज हम लोग बिसिकली अपने चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं बिसिकली एक प्रैक्टिकल चैप्टर है जिसका नाम है चैप्टर में सबसे पहले बता हुँ इस चैप्टर में मैं सबसे पहले आपको बता हुँगा मीनिंग ओफ मैटेरियल मीनिंग ओफ मैटेरियल की मैटेरियल का मतलब क्या होता है ठीक है क्या मतलब होता है मैटेरियल का ही मैटेरियल है क्या ठीक है चलिएगा उसके बाद मैं डिसक्स करूँगा आपके साथ क्या टाइप्स ओफ मैटेरियल के मैटेरियल कितनी तरीके का हो अच्छा सर हां अब्जेक्टिव तू स्टड़ी इस चैप्टर इसके बाद मैं आपको चैप्टर मताऊंगा सर कि इस चैप्टर को पढ़ने का हमारा पर्पस डैडिस अब्जेक्टिव क्या रहेगा सर जो को सिंपल सी बात है हम लोग कॉस्ट अकाउंटेंसी पढ़ रहे है और हम लोग इस तरीके से सब्जेक्ट को पढ़ेंगे कि हर सब्जेक्ट का हर चैप्टर का हमें पता रहे कि क्या पर्पस है पढ़ने का तो हम लोग इस तरीके से स्टड़ी करेंगे सर ठीक है तो मैं बता हूँँगा सर उस चैप्टर का जो अब्जेक्टिव है उसको discuss करेंगे techniques ठीक है ना techniques to control material costs ठीक है basically मैं जब आपको objective बताऊँगा ना तो उसमें discuss करूँगा इस chapter को पढ़ने का objective है वो basically है material की cost को control करना ठीक है material cost को control करना reduce करना कैसे reduce करें wastage कम करके ठीक है और wastage कम करने के लिए आपको ठीक हैं से कि थी चापने का हो थी बदाना बच्चो material का मतलब क्या होता है number 2 हम डिस्कॉस करेंगे 튼 की तरीके का होता है पिर हम डिस्कॉस करेंगे कि इस चाप्टर को पढ़ने का purpose क्या है तो purpose है वो simple सा मैं आपको हिंट भी दे दिया है, material की cost को reduce करना, उसके हम लोग discuss करेंगे, उसर क्या, वो techniques क्या use करेंगे, material की cost को reduce करने के लिए, ठीक है, चलेगा, तो इस pattern में आपको अपना chapter discuss करूँगा, तो सबसे पहले जो मैं start कर रहा हमके साथ, सबसे सबसे पहले start करूँगा, meaning of material, सबसे पहले start करूँगा, meaning of material, की material का मतलब क्या होता है, what is the meaning of material, अच्छा सर, हांच, चलेगा, एक line लिखना, इसके उपर, line लिखना, सर, all the cost, ऐसले लिखना, all the commodities, commodities, which are used, to produce a finished goods is called what, is called material, क्या कहते हैं बताना बच्छों, उसको material बोलते हैं सर, तो मैंने एक definition लिखवाई है, material की, जिरा पढ़ेंगे इस material की definition को, लिखा हुआ है सर, material का मतलब बता है, सारी की सारी commodities, सारी की सारी commodities, जिसका use कर रहें, जिसका इस्तिमाल कर रहें, सर, use कर रहें, सिर्फ किसले use कर रहें, produce करने में, सिर्फ क्या produce करने में, एक finished goods, एक finished goods को बनाने में, जिस commodities का हम लोग use करते हैं, वही commodities का कहलाती है, मेरे पास, material कहलाती है, material कहलाती है, तो सारी कि सारी वह काबॉडिटी जो किसी फिनिश्ट प्रोडट को बनाने में लग रही है वो हमारे पास मेटिल के लाएगी अच्छा सर हां तो एक्जांपल दीजिए एक्जांपल बड़ा भैतरीन है सर बड़ा बैतरीन एक्जांपल दे रहा हूं माल लिजा आपके प्रो ऊक्षांपल धिमिंश्ट को बनाने में लग रही है थो यह सिसी फिनिश गूट कौन जो भी हमारा HKD लगा Kattis 3 मलों यही सारी कमोडेटी 1 लग रही है इसी इस वी बोलता जांटेन में है इस चैप्टर में मैटेरिल को बिसिकली राव मेटेरियल भी बहुत सकते हैं ठीक है उसके डेफिनेश समझ में आगे आप लोगों को ठीक है जो भी कमडेटीज की फिरिस गुड्स को बनाने में लग रही है तो मोबाइल को बनाने में क्या के लग राइस क्रीन बैटरी और कै रहते हैं जो भी किसी प्रोड़ेट को बनाने में लग रहे हैं वो सब क्या हमारे पास राव मेटेरियल है एक एक्जाम्पल और दोसर और इसाम्पल तुल ले रहा है जैसे वाली जेक पनीचर है टीबल को बनाने में क्या क्या लग रहा है दाना बच्चों टिम्बर लकड प्रोड़ेट को बनाने में जो भी कच्छा माल या राव मेटेरियल लगता है सर वही तो मैटेरियल है दो प्लिक कर दिया अब हमें डिसक्स करिये तवं अब अब में discuss की जिए types of material so types of material भी बताईए types of material discuss कर दिया दूसरा topic एसमे types of material बच्चों भाया को बतानू there are two types of material लिख लिख लिजे there are two types of material material हमारे पास दू तरीके का होता है बच्चों सर अच्छा हांची कर कौन कौन सा बताएंगे बिल्कुल बताएंगे सर एक होता है हमारे पास direct material और दूसरा होता है हमारा indirect material सर हमारे पास दू तरीके का material दूसरा होता है indirect material, सर इसका मतलब बताएंगे सर बिल्कुल बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे इस classes पे आए है तो बताने के लिए आए हैं सर, तो हम definitely बताएंगे, what is the meaning of direct material and what is the meaning of indirect material तो हम लोगो start करें, किससे सर direct material से start करें, ठीक है ना ठीक है ना, ठीक लीजे that is the material the raw material which can be easily identified identified को इक बताएंगे लिए ना oblique traced in finished goods क्या बताएंगे ना बताएंगे direct material का मतलब the material which can be easily identified or traced in finished goods is called raw material that is direct material सर हम इस समझ में नहीं आया मैंने बताएंगे नहीं लिखा है बस है या नहीं सुरा सुनना बच्चो direct material का मतलब होता है ऐसा material जिसको आप directly identify कर सको कि finished goods में उसकी कितनी quantity लगी हुई है समझवारी बत ऐसा raw material जिसको आप identify कर सको कि मेरी finished goods में कितनी quantity लगी हुई है उसको बोलते है सर डारेक्ट material अच्छा है सर सर अब example देरा सुनना पहले मैंने मीनिक बता दिया कि जिसको identify कर सकते है कि finished goods में इस raw material की इतनी quantity लगी हुई है उसको बोलते है डारेक्ट material अच्छा सर हाँ एक्जांपल देना एक्जांपल में बहुत सारे दूबा उससा आप clarity आ जाएगी जारे सुनना जैसे आपका एक fan है fan के तीन wings है ठीक है तो बतान विंग क्या हो गया जो wings होते है अपने सब ड्राइंग में मत जाना मेरी तीन wings है माल लेजे fan समझ माता है जो आपका ceiling fan होता है ठीक है तो उसके अंदर कितनी wings होती है थी wings होती है बोलिए सुखर नो 3 wings 1, 2 and 3 तो यह कि हमारे पास wings जो है हमारे पास कौन सा मैटेरियल हो गया direct material because it can be easily identified in peninsula fan के अंदर आप identify कर सकते हो कि wings हमारे पास कितनी है 3 है yes or no 1 fan में कितनी wings होती है 3 ऐसी एक example लो एक mobile अगर आप से खुचा एक mobile में कितनी battery होती है तो आप easily identify करके बता दो कि सिर्फ one battery in one mobile अच्छा जी हाँ एक example और लो एक shirt है shirt में कितनी button होती है button कितनी होती है sir identify कर सकते हो और हम से yes example और लो एक table में कितना timber लगा हुआ लखडी कितनी लगे हो या identify कर सकते हो yes sir timber तो which can be easily identified in finished goods ठीक है जैसे मैंने fan में कितनी wings है mobile में कितनी battery है shirt में कितनी button है table में कितनी timber है ऐसे raw material जिसको आप identify गर पार हो finished goods के अदर कितनी content लगे है उसको बोलते हैं लोग direct material sir ठीक है sir इसी के opposite मेरा दूसरा होता है कौन सा indirect material sir कौन सा होता है indirect material तो sir indirect material के बारे में बोला गया है यह इसके opposite होगा direct के opposite होता है indirect sir okay हाँ जैसे direct के इंतर के इंतर बना आएगा it can be easily identified or traced कि finished goods पे कितनी quantity लगे है direct material ही identified कर सकते हो जैकि indirect material का मत्दा हो that is opposite के लिखना which cannot be easily identified in finished goods इसके बारे में क्या बोला किया इसको यह बता लगा सथा कि फिर्दि पुर्स में कितनी कॉंटिटी लगी ऑग पाऊने ए एक्जिक्ट्ली कि इस एक्जांपल दूँ जहीं एक जाब्ल दे रहो शर्ट में कितना फ्रड लगाए द्धागा इस बटन तो काउंटिंग हो जाएगी देगा इस नहीं हो सकता ना सर कि तनी कॉंटिटी द्धागे की लगी एक बनाने में नॉट पॉसीबल वैसे एक टेबल में बात करो टेबल में फैबिकॉल कितनी लगी ह ठीक है नेल्स कितनी लगी है नहीं पता लगा सकते हैं बिल्कुल पता नहीं लगा पाओंगे से बिकॉज यह सब कौन सा मैटेरियल है इंडारेट मैटेरियल है टेबल में टिंबर कितनी लगी है पता लग सकती है लेकिन टेबल में फैबिकॉल नेल्स नॉट पॉसीबल ट सब्सक्राइब करना पॉसीबल नहीं है उसी को बोलते हैं इसको इंडारेट मैटेरियल तो सब्सक्राइब और दूसरा हो सकता है इंडारेट सब्सक्राइब एक तो मीनिंग और मैटेरियल दूसरा टाइप सब्सक्राइब तीसरी बात बताएं तीसरी बात असर यह चैप्टर आप क्यों पढ़ा रहे हो हमें तो नहीं पढ़ना ऑब्जेक्टिव तो स्टडी इस चैप्टर इस चैप्टर को पढ़ने का उदेश से क्या है परपस क्या सिंपल जी बात है कोई बी चैप्टर हमें पढ़ना है उसका परपस तो पता होना चाहिए वह वाट इस चैप्टर को पढ़ने का परपस किया है सर अब्जेक्टिव क्या है तो सिंपल सी बात है मैंने आपको इंट्रदक्शन में बताया था सर कि कॉस्ट अकाउंटे इस कौन करना और बीना क्वालिटी जाउन किया है इसके बहुत सारे परपस है और उन काँस्ट तो कम करना एस तो उसके लिए क्लाओ बच्छो तो कों करने के लिए में काउस्ट में लगाना है और आपको पता है सिर्व लिए अगर आपको बना रहें ऑसमें अराउंड सिक्स्टी परसंड से लेकर 70% तक total cost का हिस्सा वो material की cost का होता है अब किसी प्रोडट को त्यार कर रहे है उस product की cost में 60 से लेकर 70% तक का हिस्सा material की cost का होता है तो आप अगर total cost को कम करना चाहोगे तो सबसे पहले किसमें फोकस करना है material थीक है तो इस chapter के अंदर हम लोग सीखेंगे कि किस तरीके से हम material के ऊपर various types के control को implement कर सके जिससे कि material पर लगने वाली wastage क्या हो जाए कम हो जाए और जैसे wastage कम होगी तो क्या होगा बदाना बच्चो बोले हाँ या ना तो इस chapter के में क्या discuss करना है इस chapter में यह discuss करना है कि इस raw material के ऊपर इस raw metal के ऊपर किस तरीके से अब various types के control को implement करें जिससे कि इस material पर लगने वाली कॉस्ट क्या हो जाए कम हो जाए अब material की कॉस्ट कम होगी तो automatically total cost of product भी कम हो जाए कि बोले जाए सब्सक्राइब लिख लीजिए तो लिखना अब लैंग्वेज में लिखना as we know that one of the objective to study cost accountancy इस तो रिद्यूस टोटल कॉस्ट अब एनी प्रोड़क्ट ठीक है किसी प्रोड़क्ट की टोटल कॉस्ट को कम करना आब लिखने से माटेरियल इस वन अब दा मेजर कंपोनेंट अब टोटल कोस्ट अब एनी प्रोड़क्ट से कितना परसेंट माल लिजे 60-70 परसेंट कॉस्ट की होती है ट्रोड़क्ट की होती है ठीक है in this chapter we will discuss various techniques so that material वेस्टेश्ट कैन बी रिडियूस्ट यह न हम लोग क्या पढ़ेंगे वेरिश्ट टेक्नीक्स पढ़ेंगे इससे क्या होगा मैटेरियल की वेस्टेश्ट क्या होगी रिडियूस्ट हो सकती है ठीक है न लिश्टी यही पर एस जैसे ही दियर विदी रदक्शन in material wastage there will be also reduction in material क्या cost तो ultimately हमें सार इस subject के अंदर material की cost को ने सुरी इस subject के अंदर हमें total cost को कम करना सीखना है सार और आपको समझ में हमारे पास क्या है एक major component है total cost का around 60-70% किसी के खर्चा लग रहा है material को लग रहा है yes or no तो इस chapter के अंदर control की technique सीखेंगे जैसे कि metal की waste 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 का हो सके कम हो सके और जैसे metal की cost waste waste कम होगी automatically क्या होगा there will be reduction in material cost also ठीक है तो यह बात है सर अब्जेक्टी तो यह हो गया सर clear okay सर हमें यह बात समझ में आगे कि हमारे को इस chapter के अंदर material की waste waste को कम करना सीखना है अब सर हमारे पास अगला जो question आता है सर जो अगला question आता है मैं कंट्रोल की technique सिखाने से पहले मैं आपको बता हूँ कि हमें controls लगाने कहां कहां पर है वो techniques किस-किस प्लेस पर आपको apply करने किस-किस प्लेस पर implement करनी है किसकी material की control की techniques तो अब ज़रत देखना inventory controls कहां कहां पर लगाने पहले heading डा लेंगे inventory या material के control लगाना कहां कहां पर है material controls है न टेकनीक सीखने से पहले आपको चेक करना पड़ेगा कि वो control किस-किस प्लेस पर लगेगा सर ठीक है मैं आपको बड़ा सिंपल सब एक diagram दे रहा हूं से ज़रा सुनना देखो बच्चो हम लोग पिल्कल प्रैक्टिकल ही सीखेंगे चीज़ों ठीक है तो diagram जरूर देखना सबसे पहले होता supplier सबसे पहले को होता बच्चो supplier ओके supplier से ये सामान कहां पर जाता है supplier से सामान raw material purchase करते हूँ raw material purchase करते हूँ किस से supplier से ओके पहला काम जैसे raw material purchase किया तो यह सामान कहां पर storage होगा नमबर टू पर storage होती है कहां पर store room में storage होगी और raw material store होने के बाद इसको कहां बेज दिया जाएगा तीसर नमबर होगा इसको issue कर दिया जाएगा कहां पर factory में प्रक्ट्री में raw material issue कर दिया जाता है तो सर हमारे पास तीन स्टेज़ेश है सर राव मेटेल की तीन स्टेज़ेश नमबर वान राव मेटेल को प्रिक्यार करना पर्चेस करना और इसको इसको करना राम मेटेल को स्टूर करना कहां पर के तरी क्ली रहा हो की बात तो इसको काम करना पर पर्चेस इसयो स्टूर करते मेटल इसको कर देते न लेकिन जैसे metal factory में जाएगा raw material it will become WIP ये क्या बन जाता है work in progress क्या बन जाता है बदाना बच्छो work in progress clear तो ultimately हमें इस chapter के नदा controls लगाने किस पे raw material किस पे लगाने है raw material पे तो raw material तीन places तक रहेगा number one जब आप उसको purchase करके ला रहे हो number two जब उसको factory में issue कर रहे हो number 4 जो stage है that is factory के अंदर वो raw material नहीं रहता sir जैसे raw material factory के अंदर पहुंच जाता है it becomes WIP it becomes work in progress it becomes semi-finance goods is it clear तो हमारे पस तीन जगा है जहां पे raw material रहता है number purchase के time पे number two store के time पे number three issue के time पे तो हमें इस chapter के अंदर यही जो तीन stages है purchase store and issue इसी stages की proper planning करनी है proper initiatives को organize करना है ठीक है organize करना है और initiatives को properly direct करना है जिससे बताना क्या बताना बच्चो so that we can reduce what wastage of these stages and also the cost so ultimately हगर हम inventory control की बात करें inventory control में हमें किस के stage पे लगाना है purchase, procure पे purchase को हम लोग एक बड़ और बहुते हैं procure number two storage पे और number three issue इन तीन stages पे control लगाना है तो ultimately इन तीन stage की proper planning, proper organization और proper direction करना है आगे भी सिखाई है, बिल्कुल आप हमें इन तीन stages पे control लगाने है, purchase पे, storage पे और issue पे clear, तो अब इनको control लगाने की techniques के नाम पढ़़वा रहा हूं मैं आपको, आप लिखेंगे inventory को control करने की कौन-कौन से techniques आपको पढ़नी है कौन-कौन से techniques आपको पढ़नी है, inventory को control करने के लिए कौन-कौन से techniques है बच्चों मैं 10 लिखवा रहा हूँ अभी आपके साथ, ठीक है चलिएगा 10 techniques लिखवा रहा हूँ, आप नाम डालना चाहिए डाल लीजिए 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 ये 10 techniques हमको पढ़नी है चाहिए पहली होगाने बच्चों क्या, ABC analysis पहली टेक्नीक है ABC analysis नमबर टू है अब अब ABC analysis लिखवा रहा हूँ आपको ये 10 techniques के का लिखवा रहा हूँ, नाम लिखवा रहा हूँ फुर discuss भी करेंगे दिने लिखा, ठीक है पहली टेक्नीक है ABC analysis नमबर टू है सर क्या नमबर टू टेक्नीक है ordering quantity decide करना इसको लोग economic order quantity बोला करेंगे टेक्नीकल, economic order quantity ठीक है तीसरी जो टेक्नीक है वो हमारे पास क्या है तीसरी है सर deciding stock levels उसके बाद हमारे पास है सर inventory turnover ratio नमबर फाइव टेक्नीक है हमारे पास inventory record system नमबर शिक्स है हमारे पास बताने क्या proper purchase procedure नमबर टू असर प्रॉपर इस्टोरेज प्रॉसीजर इसके बाद हमारे पास प्रॉपर issue procedure उसके बाद हमारे टू बेन system और last असर establishing system of budget बजट बगर अतियार करना यह तो इसके बाद है यह तोह है यह तोहरे तेक्नीक्स है यह पढ़नी इसके लाबभा प्लिस्टोपिक भी इस चाफ्टर भी डिसकस्टन करने चलेगा तो मैं ने था आप आपके अव्ड्री अनलाइसीज ठीक है, ordering quantity, stock levels, inventory turnover ratio, inventory record system, proper purchase procedure, proper storage procedure, proper issue procedure, two-bin system and establishing system of budget. तो यह 10 techniques है, जो आपनों discuss करनी है, इन में से आपको बदायता है बच्चो, यह पहली जो 5 है, यह practical questions होते हैं इसमें, practical questions भी होते हैं सर, यह हमारी next four है सर, यह कहीं नहीं कहीं, theory part में है सर, ठीक है, और इसका जो last है सर, यह वाली, this one, यह basically है practical, यह इस chapter में नहीं सीखेंगे, यह अलग chapter है budgetary control का, वहाँ पर discussion करेंगे, system of budget PR करना, तो budgetary control में budget बजट बनाना सीखेंगे सर, तो इस chapter में हमें कहीं नाइन techniques पढ़ने हैं, और कुछ missless topic भी पढ़ने हैं सर, ठीक है, तो यह हमारी inventory को control करने की different techniques हैं, जिसके आपको नाम mention कर कर दी हैं, अच्छा एक बात और बदाएता बच्चो, एक बात अपने mind में static करना, जैसे मैं notes पर वह रहा हूं ना, यह notes आपको जरूर बनाने हैं, कई यह मत सोच लेना, सर, अरे सर, आम पारे बास तो वीडियो हैं, हम तो कभी भी देख लेंगे, नहीं, ऐसी गलत पहहमी आपकी help कर रहेंगे, सर, exam time में आप पूरी वीडियो सुन न देख होगे, yes or no, yes sir, तो चलेगा मैं आपको पहली technique से थोड़ा सा जागरूप करवा रहा हूं, सर, उस technique का नाम है, पस्ट का क्या, ABC analysis, का नाम बढ़ाना बच्चो, ABC analysis, ओके, यह पहली technique है, control की, जो 10 के अंदर आज में इसका theoretical portion बताऊंगा, ठीक है, next class में इसका practical portion भी करेंगे, ठीक है, चलिए रहा हूं, तो मैं आप से कहा रहा हूं, ABC analysis पे जड़ा focus डालेगा, सर, सबसे पहले मतलब बात है, ABC, यह ABC कहा है, इसकी full form है, सर, कोई, सर, मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूं, इस ABC analysis के अंदर, इसकी कोई full form नहीं है, अच्छा सर, yes, there is no full form, सर, हम, कई बच्चों ने ना, कभी कोई बीकॉम बच्चों ने पढ़ाओ, कभी कहीं पढ़ाओ, तो उसको ना, एक और होता है, अलग से chapter भी है, उसको हम discuss करेंगे, वह हमारा ABC costing का, वो अलग है, mix मत कर देना, उसमें जो ABC का मता होता है, activity based costing, वो अलग chapter है सर, overhead के बाद उसको discuss करेंगे हम लोग, ठीक है, ABC costing का chapter बिल्कुल different है सर, इससे link मत कर देना, समझे रहो, तो द्यान सुलीजे का, यह ABC analysis है, यह छोटा चापिक है कहाँ पर, material chapter के अंदर, अच्छा सर, हाँ जी, और ABC costing क्या है, बताना ब discuss करेंगे, overhead के बाद सर, तो उसकी full form होती है, एकि इसकी कोई full form नहीं है, अच्छा सर, हाँ, तो सर, यह ABC analysis किया, जर आप हमें इससे जागरूप करवाए, मैं बिल्कुल से जागरूप करवाँगा, आप लोगों को, चलेगा, जर आज जागरूप करने की बारियाती है सर, स सर, मैं आपसे कह रहा हूं, कि हमें क्या करना है, inventory के उपर controls लगाने, क्या लगाने, controls, ठीक है, controls क्यों लगाने, जिससे की विष्टेज कम हो जाए, बोलो ठीक है, लेकिंगे सर, controls लगाने से पहले, आपको जितने भी raw materials आप लोग पे control लगाने है, जितने भी raw materials पे control लगा लगाने हैं, इन सब को हम तीन classification बढ़ते हैं, किस में? A, classification A, category के, B, classification C, classification C, category के, तो मैंने कहाएगा, आपको controls लगाने हैं सारे raw material पे, लेकिन control लगाने से पहले, सारे के सारे raw material को आपको तीन category में बढ़ना है, category A, category B, and category C, सर, ऐसा क्यों हो, जड़ा हम discuss करें, यस में पहल तो एक case study लिख रहा हूं मैं सरे, case बना रहा हूं, उस case को समझेना, आपको clear हो जाएगा, कि ये ABC classification है क्या, और हमसे सुनना, बदसर लिए सुनना, बाद में सुनने के बाद पॉस करके नोटिक कर ले ना, लेकिन पहले सुनना, बिच्चों मेरी बातों को, ठीक है, नोटिक अधर ये company है, store मतल समझ में जाएता, जहां पर कच्छा माल रगते है, और इस एकस लिएक काम में फरनीचर manufacturing का का में, ये company फरनीचर तियार करती है, फरनीचर मतल समझ में आ गया, वही टेबल, कुर्सी बगएरा फरनिचर बनाने का सोपा, बैड बगएरा बनाने का काम है इसका X-Limited का ठीक है तो X-Limited का काम है सर फरनिचर बनाने का अब यह है इसका स्टोर रूम अब इस फरनिचर बनाने में हमारे पास तीन तरीके का मालीजर यूज होता है, तीन, मैं तीन लिखवा रहा हूँ ठीक है, मालों टिम्बर याइज लकडी ठीक है नमबर टू है राव मेटेल मालीजर फैविकॉल और लैट सपोज पीसर राव मेटेरियल नेल्स, याइज कीले क्या है कीले ठीक है, मालीजर X-Limited है पर निचर बनाती है, इसका स्टूर रूम में हमें तीन राव मेटेल चाहिए टिम्बर, फैविकॉल और कील तीन राव मेटेल की नीड होती है अब जराव सुनीए का कैसे वर्किंग होती है मालों हमने इसके हमारे को ने लॉक का मतलब होता है बंडल ठीक है, तो दस लॉक बंगवाए और एक लॉक आया मालों दस जार रुपेका ठीक है, तो कितने का आगे एक लाब रुपेका हमारे पर ये सामान आया ठीक है उसके बाद हमने फैविकॉल मंगवाई 100 बोटल्स और एक बाटल 100 बे की थी कितने के आगे 10,000 की क्लियर उसके और नेल्स मंगवाई 5 किलो 200 रुपे पर किलोग्राम के साब से थी 1,000 और सप्लियर ने बोला था हमारे को जिसे हमने नेल्स मंगवाई है उस सप्लियर ने क्या बोला है 1 किलो के अंदर 1,000 नेल्स निकलेगी यह सप्लियर ने कमिट्मेंट किया हुआ ओके तो हमने क्या बोला हमने 3 सामान मंगवा रहे है तो 10 लोग टिम्बर्स एक है फैबिकॉल 10 बोटल 100 पे के साब से एक नेल्स मंगवा रहे 5 किलो जिसमें एक किलो में 1,000 नेल्स निकलेगी थाउजर बिकिस की ठीक है चलेगा अब हमने इस सामान ओर्ट मंगवाया हमने ठीक है और मान लिजे बच्चों हमने लगाने इंवेंटरिकों पर कंट्रोल और हमने एक कंट्रोल सबसे पहला जो बनाया है फॉस्ट कंट्रोल हमने सबसे पहला बनाए क्या जब भी raw material in हो इसको properly count करें जब भी raw material in कहां पर हो store room में हमाई raw material आए सबसे पहली working होने चीज़ इसको counting करने लिए सबसे पहला control हमारे पर इसके है जब भी raw material आपकी store room में आ रहा है first of all counting करें अच्छा सबसे बताना control लगा दिया अब control को implement करते हैं कि इन अपने raw materials के उपर ठीक है जो हम raw material मंगवारे ज़िए 10 लॉक तो मुवारे ज़िए timber 100 बोटल मंगवारे कावी कॉल और 5 किल मंगवारे नेल्स जिसमें एक किलो में इकलती थाउजन सुनना ज़र आएक एक बार सर कंट्रोल लगाना चालू करते हैं सर सुनना सर दस लॉक टिमबर थी मैंने काउंटिंग करने चालू करी 1234567199 तो मुझे बताने क्या हो गया होगा इजले काउंटिंग उगई या नहीं गई उगई उगी सरस्त दस ले-ल 오chat पदे पांच मिनट पर को गई होगी हमने काउंटिंग करके इसकोह डाल आल डाल दिया हो थ्टोर में कऱा दिया होगा आएंगे उसको counting करना है दस लोग आए हमने इसको counting कर राष्ट बटाल दिये कंट्रोल implemented सब्सक्राइब कम टाइम में गाम हो गया दूसरा सब्सक्राइब सुनना 100 बोटल मुँआ है भी कॉल की 100 अरपे के साथ से इसको count करो को जाएगी हो जाएगी हो जाएगी थोड़ा समय जादर लगेगा विए सौ बोटल क्या हो जाएगी काउन्ट हो जाएगी चले तो यहां पर भी कंट्रोल क्या हो गया यहां पर है कंट्रोल में भी कंट्रोल में हो गया इन और मैंने इस्तूरूम में इंट कर दी बहुत बढ़ी है सर अब आधा आते हैं नेल्स की अब बाते किसकी आते हैं किलो की बाते हैं सर किसकी कीलो की अच्छा सर हां अब ज़रा देखना बच्चो एक कीलो कील में एक द्याट चल ली थी तोटल कितनी हो गई पांच हजार कील इसकी काउंटिंग करूं इसके को बोलो काउंटिंग कर रहां चाहिक को कंट्रोल लगा या कि काउंटिंग करने वाला कउंटिंग कर ली implemented टो काउंटिंग करी तो काॉंटिंग करना असान होगां डिक्रण ती करी सो papas प्रचेस करें उसको कॉल करो भाईया आपने तो बोला था एक किलो में हजार निकलेगी पांच किलो में पांच जार ये तो उल्ली 4590 निकली है ये नियस तो कम रह गई कहां गई बताओ ज़रा तो सप्लायर जी ने बोला अरे भाई सुन मेरी बात आपकी counting में घड़ पड़ी है द्वारा करालो समझे रहो अब आप क्या करो आपके द्वारा counting करो होगे उसरों साब कहा दिया आपकी counting में घड़ पड़ी है अगर आप ऐसे बार-बार counting कराने लगोगे ना तो हो सकता है आपने control लगाने से आपकी cost बढ़ जाए किसके जगा घड़ने की जगा तो क्यों जो बंदा count करेगा क्या वो प्री में count करेगा उस बंदे की जो full day की कोई ना कोई salary कोई wages कुस्तो रही होगी जोको आप हिंदी में ध्याड़ी बोलते हो बोले यह सौर नो उस तो रहा होगा नहीं रहा होगा प्री में तो काम भी कर रहा होगा बोले यह सौर नो यह सौर नो तो इस तरीके से अगर नेल्स की counting कराने बैट गए तो cost बढ़ भी सकती है घटरे के लावा तो बच्चो इस case में बोला गया कि आप केवल इसको तोल लो that is कितना किलोग्राम है और इसको इन कर लो अच्छा सर इतनी लाव परवाई यस सर क्यों सर इसका reason बड़ा simple सा है क्योंकि जो nails है जो nails है बच्चो वो nails जो हमारे लिए है कही ना कहीं यह small value का item है यह छोटी value का item है और अगर इस पे इतना strict control आप लगा दोगे तो देर में भी chances कि cost घटने की जगा बढ़ते है अच्छा सर है हाँ तो इस बात से हमें एक clarity मिली इस case study से कि हमारे पास कई तरीके के raw material एक company में या एक industry में use हो सकते हैं और हम सब के ऊपर एक जैसा control नहीं लगाएंगे और सब के ऊपर अगर एक जैसा control लगाया तो post घटने की जगा क्या सकती है बढ़ सकती है तो सर क्या करे तो बोला कि जितने भी raw material है उनको तीन category में बाटो कितनी category में बाटो बच्चों जितने भी raw material हम यूज करते है चाहिए 100 अगर के raw material भी यूज करते है हमको तीन category में बाटो category A, category B, category C और सब कैसे बाटो कैसे बाटो उसकी cost के हिसाब से है उसकी cost के हिसाब से जो highest cost item है उसको category A में रखो जो lowest cost item है उसको category C में रखो और जो medium वाला है उसको B में रखो ठीक है और उसकी cost के basis पर उसको आप तीन category में बाटो A, B और C और जो A category का item में उसके highest control लगाएं जो C category का है उसके lowest control लगाएं अगर मन करता है तो ना भी लगाएं चलेगा और जो B category का item में उसके moderate समझ में आगी बाद तो इस case study से समझ में आई बाद तो सारे raw material में आपको सीम level का control नहीं लगाना आपको सारे raw material में आपको तीन category ही बाटना पटेगा A, B, C और case base में बाटना पटेगा उसकी cost के basis पर clear और जिसकी highest cost वो A category जिसकी lowest cost वो C category ठीक है चलेगा अब moderate cost वी क्या टाइगरी clear तो आप इस परे में theory लिखेंगा जरा आप इसकी concept लिख लेने हैं जर जो हमने पढ़ा ठीक हुआ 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 अंडर A, B, C अनलाइस all the raw material will be classified under three categories A, B and C ठीक है तीर category में बटेगा the classification किसके बेस में बटेगा किसके बेस में बटी उनकी cost के बेस में यस और नो okay the classification will be done will be done on the basis on the basis of their cost उनकी cost के बेस पर किये जाएगा सर इस पर highlight भी कर लेना classification होगा cost के बेस इस पर आपको पूरा चेक करना पड़ेगा एक साल में पूरे साल में मेरे पास raw material की cost कितनी आई सर्थ अपूरे साल में पर पर में पर अपके उपर आपके उपर कोस्टिंग करेंगा आपके उपर को सब्सक्राइब कर लों सब्सक्राइब करना है तो लेट सब्सक्राइब कर रखा और एक साल के अंदर raw material cost कितनी एवदाना बच्चों एक लागवर ठीक है और total units पूरी साल में लगी है total units कितनी कंजूम होगी पूरे साल मान दस जार उनिट्स ओके तो इसमें बोला जाता है classification कैसे होगी बोला गया category जो A होगा उस category बोला गया है कि total cost का तो सबसे महंगा होता है तो total cost का 70% किसमें लगता है approximately category A item में क्योंकि महंगे item होते हैं तो जितनी भी total cost पूरे साल बार में आती है उस cost का approximately 70% cost किसकी होती है एक ही और quantity कि जब महंगे item होगी तो quantity तो कम होगी या नहीं होगी कम quantity के विदाम जादा होंगे और quantity बोला गया 10% होगी total quantity की समझ मैं यह बात तो simple जी बात है आपको समझ में जाए कि ओपर वाले case study से भी देखो category A में टिंबर डालोंगे इसाब से इसकी costing सबसे क्या थी ज्यादा थी एक लाग और रुपे और quantity ओनली दस थी लेकिंगे इसी में बाट करो costing सबसे कम थी 1000 लेकिंगे quantity सबसे ज्यादा तो बोला गया है कि जो category A के items होते है वो total cost का समसे जादा लेते approximately 70% और quantity का only 10% की approach लेते approximately लिग रहा हूँ जब अप्रोक्समेट का क्या मतलब होगा I will discuss in the practical question ठीक है category B में बताएं सर्थ category B में बोला गया है total cost का तो पहले category C लिखते हैं category C में total cost का approximately 10% ही रहता है सर्थ इन में cost सबसे कम होती है quantity सबसे ज़्यादा हो quantity approximately कितनी होती है 70% approach quantity सबसे कम और सबसे ज्यादा और cost सबसे कम और यहां पर दोन अचीज़े moderate होती है कितनी कितनी होती है वदाना बच्चो 20% approach 20% approach clear बात समझा कि total cost एक लाग की लग रही है तो इसमें सकतर हजार रोग की cost approach किसकी अपूप पर आएगी A पे 10,000 का हिससे किसमेंगा approximately C पे और B पे कितना 20,000 का इस तरीके से एक लाग की cost टोटल अगर रामटल के लग रही है तो category A की आइटम approximately 70% cost खाजाएंगे इतने महंगे आइटम होते हैं और C के इतने सस्ती होते हैं कि या 10% भी खापाएंगे और quantity की बात करूं तो C वाले कितनी quantity टिखाएंगे सबसे कम quantity खा रहे होंगे और सबसे कम quantity सबसे महंगे और यह वाले फिर तो इस तरीके से classification होती है यहां पर ठीक है तो मैं इसको थोड़ा टेवल पॉर्मेट लिख वाजाता हूँ मैंने नॉर्मली बता दिया आपको ठीक है तो लिख ले दे हैं तक classification अंडर A, B, C classification will be classification is as follow category, total composition ठीक है ना और आप level of control की बात की तरहें तो तो बोला गया सर, category A, category B and category C तो बोला गया composition किसे लिए लगती है बताना category A में तो बोला गया इसके अंदर जो composition लगती है बताते है जो quantity पर सोई है ऐसे लिख लो उपर जाली लिखना है तो टोटल कॉस्ट का approximately 70% अपरोक्स पर लिख लिख देना बीच लाज किना और quantity का approximately 10% approach को कि managerial subject है ना fix तो हो नहीं चकता तेक है यहाँ चलेगा यहाँ पर total cost का 10% अपरोक्स और टोटल कॉंटिटी का 70% अपरोक्स यहाँ पर बताओ total cost का 20% अपरोक्स total quantity का 10% अपरोक्स ठीक है इस तरीके से होगा और अगर बात के लेवल अप कंट्रोल यहाँ का level of control क्या होगा हाई यहाँ पर हाई कंट्रोल से लगाए को कि सबसे महंगे लो कंट्रोल्स ठीक है और एक और बात कर सकते हैं इसको रख सकते हैं management by exception अब सरी management by exception क्या ज़रा हमें ये बताएं sir what is the meaning of management by exception sir तो ज़रा सुनना management by exception का मतलब होता है बंचो ज़रा सुनिएगा कि आप लोगोंने 11-12 में कभी पढ़ा होगा ये management में कि management by exception का मतलब हो था किसी items पे management ना लगा तो भी चलेगा उसकी management नहीं भी करो भी तो भी चलेगा sir तो category c के item ऐसे item है अगर इनको management by exception में भी रख दोगे that is अगर कोई management नहीं भी करोगे ना तो भी चलेगा sir तो कि बहुत low cost item होती है अच्छा sir हाँ और बी वालों में बोला गया control लगाओ moderate कैसे लगाओ moderate इस बीच वाले इन्हें सबसे high controls इन्हें बिल्कुल low controls और यहाँ पर moderate controls आप implement करें ठीक है तो ABC समझ में आ गया कि controls तो लगाने हमको लेकि control से पहले का करना है सारे raw metal को classify करना ABC classification में किसके base पे उसकी cost के basis पे महेंगे वाले items महेंगे वाले items पताना ए सबसे सस्ते वाले c बाकी वाले moderate क्लियर तो classification table भी क्लियर हो गई यहां तक आप next class में पढ़के आना तो इसको पर practical question करेंगे फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे चलिए आज किले हम यहीं पर over करते हैं मिलते हम लोग next class में